हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके चैनल fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे Lancashire vs surrey के बीच जो मैच रहने वाला है T20 blast का क्वार्टर फाइनल। तो इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में आपके साथ स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की चार teams plus weather news plus pitch report plus कौन सी टीम स्ट्रांग रहेगी कौन सी वीक रहेगी, इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है प्लस बाई की पिक्स आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत जरूरी है, जिसका नाम है fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पे नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है, पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। तो ध्यान रखना, अगर आपको हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल वाले चैनल के साथ जुड़ना है तो आपको लिंक का ही यूज़ करना पड़ेगा जो वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे मैंने आपको बताया। और एक चीज़ जरूर ध्यान रखना, जब टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करोगे तो आपको सर्च करके ज्वाइन नहीं करना है। अगर आप सर्च करके ज्वाइन करोगे तो आप किसी गलत या फेक चैनल के साथ जुड़ सकते हो। तो सही तरीका सिर्फ एक ही है कि आप लिंक का यूज़ करना जो वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है। अब आते हैं वीडियो के मेन पार्ट पे। देखो जो वेन्यू रहने वाला है वो है यहाँ पे एमिरेट्स ओल्ड ट्रैफर्ड मैनचेस्टर में मैच रहने वाला है। वेदर क्लियर है, रेन का कोई चांस नहीं है। इन्वेस्टमेंट एज your wish, अपने अकॉर्डिंग करके चलना। टीम कौन सी जीतेगी मेरे अकॉर्डिंग बोथ दोनों टीम के इक्वल चांस रहेंगे कि दोनों टीम क्वार्टर फाइनल तक पहुंच। और अगर बात की जाए तो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट एज your wish रख के चलना। और यहाँ पे फॉर्मेट है टी ट्वेंटी का, एक्सपेक्टेड स्कोर एक सौ साठ और दो सौ के बीच देखने को मिलेगा। pitch Report ये है, बैटिंग के लिए अच्छे पिच है, बट यहाँ पे फास्ट बॉलर का थोड़ा सपोर्ट ज़्यादा रहेगा स्पिनर के कंपैरिजन में। बाकी बाई की पिक अभी अवेलेबल नहीं है, होती है तो मैं टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। बाकी लैंकेशायर की टीम के बारे में अगर बात किया तो सोफा टूर्नामेंट में इन्होंने चौदह मैचेस खेले, जिसमें से आठ मैच विन करे हैं, पाँच मैच हारे हैं, एक मैच का कोई रिजल्ट नहीं आया। पॉइंट्स टेबल पे ये टीम सेकंड नंबर पे थी अपने ग्रुप में। पॉसिबल प्लेइंग इलेवन जो रहेगी वो है यहाँ पे Phil Salt, right hand batsman, wicket keeper, आपने आईपीएल में भी खेलते हुए देखा होगा, अच्छा प्लेयर, अटैकिंग क्रिकेट खेलता है, ग्यारह मैच दो सौ चौबीस रन बनाए, उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं है, बट आप इग्नोर भी नहीं कर सकते क्योंकि ऐसा प्लेयर है दिन में हुआ तो बड़ी इनिंग भी खेल सकता है, सेंचुरी भी लगा सकता है, प्लस विकेट कीपर तो कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट देगा, इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी यहाँ पे जॉस बटलर, इंग्लैंड का कैप्टन, बड़ा प्लेयर, और डेफिनेटली यहाँ पे वाइस कैप्टन भी है, कैप्टन भी बटलर को कर सकते हो, बट बटलर की फॉर्म उतनी अच्छी नहीं चल रही जितना होना चाहिए। स्टार्टिंग के मैच अच्छे नहीं रहे थे, बट लास्ट के कुछ मैच से बटलर थोड़ी अच्छी फॉर्म में नजर आए, तो वाइस कैप्टन आप बटलर को कर सकते हो, ध्यान रख के चलना। यहाँ पे बटलर और सॉल्ट ये दो विकेट कीपर है, टॉस के बाद ही पता चलेगा टीम किससे विकेट कीपिंग करवा रही है। बाकी यहाँ पे स्टीवन क्रॉफ्ट के बारे में अगर बात करें, राइट हैंड बैट्समैन, और ग्यारह मैच में दो सौ नब्बे रन कर चुका, I think एक सेंचुरी भी इंक्लूड है, और ऑफ स्पिन बॉलिंग करता पार्ट टाइम, वैसे अभी तक करी नहीं है सीजन बॉलिंग, ग्यारह मैच में दो सौ नब्बे रन कर चुका है। एक्सपेक्टेड है कि फर्स्ट डाउन बैटिंग करेगा, हो सकता है कि टीम नीचे भेज दे, तो ये थोड़ा कंफ्यूजन रहेगा क्योंकि लास्ट मैच में टीम ने नीचे डिमोट करा था। जनरली यहाँ पे फर्स्ट डाउन बैटिंग करता है स्टीवन क्रॉफ्ट।
बाकी लिविंगस्टन जिनका captain right hand batsman off spin bowler leg spin भी डाल लेता है ऑफ़ स्पिन भी डाल लेता है। दो बारह मैच में दो सौ चौंसठ रन बनाए और छह विकेट लिए वाइस कैप्टन कैप्टनसी के लिए एक और अच्छी पिक आपके लिए बनने वाला है। और लिविंगस्टन का एवरेज परफॉर्मेंस रहा है, उतना अच्छा नहीं रहा है बट फिर भी दो सौ चौंसठ रन बनाए और छः विकेट लिए तो अपनी टीम में कंसिडर ज़रूर करना। और डेरल मिचेल तेरह मैच में दो चार सौ नौ रन बना चुका है और बारह विकेट निकाल चुका है। तो इनकी टीम से सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस जिसकी रही वो डेरल मिचेल है। Right hand batsman medium fast bowler batting से फॉर्म है बॉलिंग से फॉर्म है वाइस कैप्टन कैप्टन कर सकते हो स्मॉल लीग में अपनी टीम में। कॉलिन डी ग्रैंडहोम का सीज़न उतना अच्छा ही नहीं रहा तो ग्रैंड लीग में ही ट्राई करना स्मॉल लीग में इतना फेवर नहीं रहेगा। ल्यूक वेल्स ग्यारह मैच में दो सौ पंद्रह रन, दस विकेट कभी ये फ़र्स्ट डाउन बैटिंग करता है, कभी ये नीचे बैटिंग करता है तो इसका कुछ बैटिंग ऑर्डर फिक्स नहीं है बट इसका जो परफॉर्मेंस रहा है, अभी तक टूर्नामेंट में अच्छा रहा है, चाहे बैटिंग से ले लो या चाहे बॉलिंग से ले लो, ग्यारह मैच में दो सौ पंद्रह रन कर चुका है, दस विकेट लिए लेग स्पिन बॉलर है, ध्यान रखिए लेग स्पिन बॉलिंग करता है। Tom Hartley left arm orthodox तेरह मैच में छियासी रन, सात wicket mini grand league grand league के लिए इंपॉर्टेंट पिक ल्यूक वुड इनके टीम का मेन फास्ट बॉलर रहेगा, तेरह मैच में सत्रह विकेट ले चुका है टीम में ज़रूर पिक करके चलना, और इकतालीस रन भी बनाए। बाकी जे ब्लैथरविक पाँच मैच पाँच विकेट फ़िलहाल स्मॉल लीग के लिए उतना सेफ़ नहीं है। बाकी टॉम बेली जो डेथ ओवर से बॉलिंग करेगा यहाँ पे वुड के साथ तो एक ग्रैंड लीग में कंसिडर कर सकते हो, वो बहुत रिस्क लेने वाली टीम में। स्मॉल लीग और मिनी ग्रैंड लीग के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है बेली। डेथ ओवर्स पंद्रह से बीस ओवर के बीच में आपको मिचेल, वुड और बेली बॉलिंग करते नज़र आएँगे। बेंच में यहाँ पे है जॉर्ज बेल छः मैच चौंतीस रन पार्किंसन छः मैच में सिर्फ़ दो विकेट इस सीज़न छः मैच खेला, फिर ज़्यादा परफॉर्मेंस भी नहीं करी है। वैसे इंग्लैंड के लिए इंटरनेशनल खेल चुका है, बढ़िया बॉलर है, बट ये सीज़न उसके लिए इतना अच्छा रहा नहीं है। डेन विला चार मैच तेईस रन, लास्ट सीज़न अच्छा रहा था, बट इस सीज़न अपॉर्चुनिटी मिली नहीं इतनी। At spin ball under nineteen player है, बाकी रॉब जोन्स ने नौ मैचेस में सेवेंटी सेवन स्कोर किया है। अब इंपॉर्टेंट बोलेंगे तो डेफिनेटली आपके लिए एक, दो, तीन, चार, देन यहाँ पे ल्यूक वेल्स पाँच, छठा वुड और सातवां यहाँ पे अगर बात की जाए तो यहाँ पे आप क्रॉफ्ट को कंसिडर कर सकते हैं। सरे के बारे में अगर बात किया तो फोर्थ फोर चौदह मैचेस खेले हैं इन्होंने, आठ जीते हैं, छः हारे, पॉइंट्स टेबल पे अपने ग्रुप में ये टीम थर्ड नंबर पे थी। पॉसिबल प्लेइंग इलेवन जो रहेगी वो ये है, यहाँ पे विल जैक्स ओपनिंग करते नजर आएगा जो कि बहुत अच्छी फॉर्म में है। चौदह मैचेस में ऑलमोस्ट साढ़े पाँच सौ रन कर चुका है, दस विकेट निकाले, वाइस कैप्टन कर सकते हो, part time off spin bowling कर लेता है, तो अपनी टीम में जरूर कंसिडर करना है यहाँ पे विल जैक्स को, इंपॉर्टेंट आपके लिए बनने वाला है। और लॉरी इवेंस चौदह मैच में चार सौ तिरानवे रन स्कोर कर चुका है इस सीजन। और अगर बात की जाए तो यहाँ पे इसके साथ अच्छी फॉर्म में रहा है और बैटिंग सेक्शन में one of the safest option आपके लिए रहेगा Laurie Evans, right hand batsman है। जेसन रॉय की वापसी भी है, एक मैच खेला, अट्ठाईस रन बनाया है और आपको पता है कितना बड़ा प्लेयर है, अपने दम पे मैच को इधर से उधर कर सकता है, इसलिए बिल्कुल मिस मत करना बैटिंग सेक्शन में, मैं पिक करके जरूर जाने वाला हूँ। बाकी इस सीज़न ज़्यादा मैच नहीं खेला तो देखते फॉर्म किस तरह, बट आईपीएल में बहुत अच्छी फॉर्म में था, आईपीएल में इसने बहुत रन बनाए थे इस सीज़न जितने मैच खेला था। सैम करन यहाँ पे medium fast bowler, left hand batsman, चौदह मैच तीन सौ चौहत्तर रन पंद्रह विकेट आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए, सेकंड डाउन तक बैटिंग करेगा।
तीन से चार ओवर करेगा। कैप्टनसी के लिए one of the safe pick है, क्योंकि टूर्नामेंट बैटिंग या बॉलिंग दोनों से बढ़िया गया है। सुनील नारायण चौदह मैच दो सौ एक रन, नौ, उन्नीस विकेट इंपॉर्टेंट। बैटिंग से एक मैच में भी सेवेंटी एट रन भी स्कोर किए थे एक मैच में, उन्नीस विकेट भी निकाले हैं। तो आईपीएल में जितनी अच्छी फॉर्म में नहीं था बैटिंग से, उतनी अच्छी फॉर्म में यहाँ पे T20 blast में बॉलिंग भी से विकेट निकाले हैं। तो आप वाइस कैप्टन कर सकते हो स्पेशली ग्रैंड लीग में। जैमी ओवरटन, इसको उतने ओवर मिलती नहीं है बॉलिंग, चौदह मैच में एक सौ नब्बे रन किया। इसको टीम एज अ फिनिशर का रोल दे रही है क्योंकि पावरफुल बैट्समैन है और दो तीन ओवर अगर मिल जाए बैटिंग करने के लिए तो बीस तीस रन कर सकता है ये। और साथ ही साथ बैटिंग बॉलिंग कभी कभार करता है, रेगुलर नहीं करता, मीडियम फास्ट बॉलर, एक दो ओवर बॉलिंग एक्सपेक्टेड है जेमी ओवरटन। सीन एबट बढ़िया प्लेयर है, ऑलरेडी सीजन में एक सेंचुरी कर चुका है, बारह बॉलों में एक सौ सड़सठ रन, जिसमें एक सेंचुरी इंक्लूड है, पांच विकेट, इंपॉर्टेंट रहेगा, one of the best allrounder Australia के डोमेस्टिक में। आपने इसको बिग बैश के लिए या फिर ऑस्ट्रेलिया के लिए इंटरनेशनल में भी खेलते हुए देखा होगा, प्री टीम में कंसीडर कर सकते हो। टॉम करन इस सीजन एज अ बैट्समैन खेल रहा है, बॉलिंग तो बिल्कुल नहीं कर रहा, अगर बॉलिंग करता तो मैं जरूर लेता, पर एज अ बैट्समैन तो उतनी इंपॉर्टेंस नहीं रहेगी। चौदह में दो सात। जॉर्डन को कैप्टन बनाया गया, ग्यारह मैच में एक सौ सत्तर रन बारह विकेट, इंपॉर्टेंट रहेगा, डेथ ओवर से बॉलिंग करेगा। आईपीएल बहुत बेकार गया था, बट ये T20 blast है, यहाँ उतने डोमेस्टिक के प्लेयर मतलब थोड़े लेवल के प्लेयर है, तो कभी कहीं ना कहीं अच्छी परफॉर्मेंस रही है यहाँ पे जॉर्डन की। जेमी स्मिथ बारह में one fifty nine, Gus Atkinson power play का अच्छा बॉलर है, स्विंग वगैरह करवाता है और ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर लेना, स्मॉल लीग में भी डेथ ओवर्स में बॉलिंग करेगा। बारह मैच बारह विकेट। बेंच में यहाँ पे है Daniel Moriarty, left spin left arm orthodox spin bowler, तेरह आठ मैच से दो विकेट निकाले। Josh Blake new player add किया गया है। जॉर्डन क्लार्क चार मैच तिरसठ रन दो विकेट। लॉवेस आठ मैच छः विकेट। कैमरन स्टील छः मैच चार wicket, leg spin bowler. Important बोलोगे तो अपने Will Jacks, Laurie Evans, Jason Roy, Sam Curran, Sunil Narine, Sean Abbott और जॉर्डन, ये प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेंगे। डेथ ओवर से आपको पंद्रह से बीस ओवर के बीच में एक तो जॉर्डन, एक सैम करन और यहाँ पे गस एटकिंसन बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। फिलहाल मैं आपको एक स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की मैं आपको यहाँ पे पांच टीम दे रहा हूँ, आप सेम टीम को किसी भी ऐप पे लगा सकते हो, कोई क्रेडिट का इशू नहीं आएगा। बाकी स्मॉल लीग की जो टीम रहेगी वो मेरी ये रहेगी। या मैंने क्या लिया, मैंने दोनों ओपनर्स को लिया, लैंकेशायर के दोनों ही डिस्ट्रक्टिव प्लेयर है, वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, खासकर से बटलर को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। जे स्मिथ का कुछ बैटिंग ऑर्डर फिक्स नहीं है, बाकी डेन विला शायद बाहर बैठ सकता है आज वाले मैच में, ग्रैंडोम आएगा शायद मुझे लगता है टीम में। और यहाँ पे Will Jacks, Evans जो कि ओपन करेंगे सरे के लैंकेशायर के, यहाँ पे लैंकेशायर के लिए कैप्टन लिविंगस्टन आपको ऑलराउंडिंग परफॉर्मेंस। जेसन रॉय को पता है कि अगर दिन अच्छा रहा तो वन साइड कर देगा, अदरवाइज ल्यूक वेल के सकते हैं, Luke Wells as an allrounder का परफॉर्मेंस कर रहा है बैटिंग और बॉलिंग, बट बैटिंग ऑर्डर कुछ फिक्स नहीं है बॉलिंग में और बैटिंग से वैसे परफॉर्मेंस अच्छा रहा यहाँ पे सीजन। क्रॉफ्ट आपके लिए फर्स्ट डाउन अगर आता है तो आपके लिए गेम चेंजर बन सकता है, तो वही फिक्स है। देखते हैं कि टीम क्रॉफ्ट को फर्स्ट डाउन भेजती है या फिर नीचे भेजती है। बाकी रॉय तो कंफर्म ओपन या फर्स्ट डाउन बैटिंग करेगा। और सरे के लिए अभी जैक्स और इवांस ने अच्छी ओपनिंग करी, इसलिए रॉय को फर्स्ट डाउन भेजा जा रहा है।
बाकी मिचेल, करन, इसके अलावा अगर आप बात की जाए तो यहाँ पे Tom Curran as a batsman खेले इसलिए इंपॉर्टेंस नहीं होती, सीन एबर्ट को ले सकते हो, या मैंने वुड को लिया, नारायण को लिया, यहाँ पे जॉर्डन को लिया है। इसके अलावा अगर बात किया हार्टली ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना, यहाँ पे एटकिंसन को ट्राई कर सकते हो। ओवरटन का मेन जो रोल है थोड़ा बैटिंग का, फिनिशर का, बॉलिंग में उतना ज़्यादा ओवर नहीं करेगा। बेली ग्रैंड लीग की रिस्की टीम का ऑप्शन है, ये ल्यूक वुड के डेथ ओवर से बॉलिंग करेगा, ठीक है। तो मैं फिलहाल ये टीम बनाई है, यहाँ पे आप ल्यूक वुड को प्रेफर कर सकते हो अपनी, और ल्यूक वुड नहीं, ल्यूक वेल्स को ट्राई कर सकते हो यहाँ पे, सीन एबर्ट, दो ऐसे ऑप्शन है। कैप्टन जो है मेरा सैम करन है, वाइस कैप्टन मेरा जो है वो है मेरा Daryl Mitchell, vice captain captaincy का जो ऑप्शन है उसमें है बटलर, Will Jacks, Livingstone और यहाँ पे नारायण को ट्राई कर सकते थे। ये कुछ ऑप्शन बन जाएंगे। टेम्परेरी फिलहाल टीम ये रहेगी मेरी न्यू रूल के टीम के अकॉर्डिंग। ये मेरी ग्रैंड लीग की टीम वन हो जाएगी, ये ग्रैंड लीग की टीम टू रहेगी, ये ग्रैंड लीग की टीम थ्री हो जाएगी, ये ग्रैंड लीग की टीम फोर रहेगी, ये टीम फाइव हो जाएगी। और एक टीम में मैं शायद ग्रैंड लीग में कैप्टन कर लेना यहाँ पे बटलर को मैंने वाइस कैप्टन किया हुआ है ग्रैंड लीग में। तो बाकी जो फाइनल टीम होगी वो आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे दे दूंगा, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, लिंक वीडियो के नीचे कमेंट में मिल जाएगा, सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, देन उसको ज्वाइन कर लेना। ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, जैसे बताया तो मिलते हैं फाइनल टीम में टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय।